यूटूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है आप में आपको पेट की मसाज के बारे में बताऊंगी कि पेट की मसाज कैसे करते हैं और नावी में ऑईल रखने से क्या होता है फर्स्ट हम आईल लेंगी सरसो का आईल सबसे बेस्ट होता है यह देखिए यह मैंने जो आईल डाला है यह अगर आपकी सुंडी में अगर हम डाले रहेंगे थोड़ी देल तक तो आपको ड्राइनस नहीं होगी क्योंकि नाभी का कनेक्शन फुल बॉड़ी से होता है पहले आप आईल अप्लिकेशन करेंगे फुल टेट पे आप आप आईल अप्लिकेशन करेंगे फिर उसको साइट से लिफ्ट करेंगे साइट की लिफ्टिंग हम इससे करते हैं कि हमारा यहां पे कट आए और यहां की जो चर्बी है वो थोड़ी बर्न हो जाए उसको प्रेशर देते हुए हम सेंटर में लाएंगे इसी तरीके से हम दूसरी साइट भी लिफ्ट करेंगे सेम हम उसको लिफ्ट करते हुए सेंटर में लाएंगे नाभी में ओयल डालने से एक फायदा होता है कि आपको बार बार ओयल नहीं लेना पड़ता मसाज करने के टाइम पे नाभी की साइट से लेते रहते हुए फिर हम यहां से यह जो पोर्शन है इधर से हम इसको इस तरीके से हम गूठे की मदद से नीचे की साइट पुश करते हुए लाएंगे फिर हम इसकी नाभी की साइट में रिंग करेंगे लाएंगे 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 पेर ंटा कि साइट नाएंगे लाएंगे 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 फिर हम दोनों हातों को पुष्ट करते हुए नभी तक लेके आएंगे फिर दोनों हातों को पुष्ट करते हुए फिर हम इस हाग को लिफ्ट करते हुए एक इस साइड एक इस साइड निचे की साइड ले जाके फिर हम जो रीड की हाटी होती है उस पर टाच करते हैं निचे की साइड उस पर सिफ़े हम पुष्ट करते हुए उपर लेके आएंगे दो नहाब से इस तरी के से इस तरी के से हमारी मसाज कम्प्रीट हो गई और हमने इसमें थोड़ा सा ओयल भी छोड़ दिया है कि हमारी जो हो ड्राय हो जाते हैं यह स्किन थोड़ी ड्राय होती है तो उस पर भी नरिश्मेंट आ जाए इसलिए हम थोड़ दिर इसको पांसाथ मिनट ऐसी डले छोड़ देंगे और उस मैंने आपको पेट की बसाज कैसे करते हैं उसके बारे में बताया है मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीस लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सस्क्राइब कर दीजिए बहुत बहुत थाइंक्यू देखने के लिए